शादी हो या सर्दी हो, आज मैं बनाने जा रही हूँ सबसे ज़्यादा पसंद किए जाने वाला मूंग दाल का हलवा, जो कि स्पेशल शादियों में बनाई जाती है। और ये मैं एक छोटी सी कटोरी घी से बस बनाई हूँ मैं, इसमें घी का ज़्यादा यूज़ नहीं की हूँ, बस कम घी से ही बनाई हूँ। तो hello everyone, welcome to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं भी बिल्कुल बढ़िया हूँ। मैं एक कटोरी ली हूँ मेजरमेंट के लिए, उससे एक कटोरी में मूंग दाल ली हूँ। उसे अच्छे से दो तीन पानी से हम साफ़ कर लेंगे। तो इसे हम दो तीन पानी से साफ़ कर लिए हैं और और हम उसी कटोरी से तीन कटोरी हम दूध लेंगे। जिस कटोरी से दाल नापे थे मेजरमेंट के लिए सेम कटोरी रखेंगे और तीन कटोरी दाल लिए हैं। और इसे हम गैस पे एक तरफ चढ़ा देंगे ताकि ये गाढ़ा हो जाएगा, तब हम इसे हलवे में यूज करेंगे। तो इसे हम गाढ़ा होने के लिए हम चढ़ा दिए हैं और दूसरे तरफ हम अपना हलवा बनाने के लिए कढ़ाई चढ़ाए हैं और एक चम्मच घी डालेंगे। तो हम घी को सारे कटोरी में निकाल लिए थे और हम इसमें करीब एक चम्मच घी डाले डाले थे और हम इसमें सारा अपना धोया हुआ दाल डाल दिए हैं और इसे हम लगातार भुनेंगे। बिल्कुल इसे फ्राई कर देना है, दाल को घी में अच्छी तरह से मिला भून लेना है और इसे आठ से दस मिनट तक इसे लगातार भुनेंगे। तो इसका फ्लेम जो है हम मीडियम हाई रखे हैं और बीच-बीच में हम अपना दूध भी चला रहे हैं, क्योंकि वो नहीं चलाएंगे तो वो सट जाएगा, इसलिए उसे भी चलाते जा रहे हैं। तो ये देखिए बिल्कुल भुना गया है, आठ से दस मिनट हो गया है और ये बिल्कुल मेथी के दाने की तरह झनझन कर रहा है और कलर भी बिल्कुल वैसे ही आया है। तो अब हम इसको एक मिक्स मिक्सर जार में निकाल लेंगे सभी को। इसे थोड़ा ठंडा कर लेंगे, ठंडा हो जाएगा तो मिक्सर जार में निकाल लेंगे। अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो इसे देखिए ज़्यादा नहीं, ज़्यादा पीसना नहीं है, बिल्कुल सूजी के दाने जैसे होते हैं ना, बिल्कुल औसा औसा ही हो रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे कि आटे में सूजी मिला दिया हो, उस तरह से ये बिल्कुल खरखर कर रहा है। तो अब हम कढ़ाई चढ़ाएंगे और एक कटोरी देखिए हम छोटी सी कटोरी से एक कटोरी घी डाले हैं, हम ज़्यादा घी का यूज भी नहीं कर रहे हैं। और हम इसको में एक चम्मच बेसन डाल रहे हैं इसे हलवा बनाने से पहले। अब इसमें सबसे पहले हम एक चम्मच बेसन डालेंगे। तो बेसन डालने से क्या है, बहुत अच्छा टेक्सचर आता है, उसमें सोंधा सोंधापन आता है हलवे में। तो इसमें बेसन डालना ना भूले और इसे ज़्यादा नहीं, उसका झाग ख़त्म हो जाए तब तक भूनना है। और इसमें सारा अपना पिसा हुआ जो है मूंग दाल जो है उसको डाल देंगे और इसे हमें ज़्यादा भूनने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम पहले ही उसे भून चुके हैं दाल को, तो उसे पाँच मिनट तक इस तरह से चलाएँगे। तो देखिए, पाँच मिनट चलाने से बिल्कुल ऐसा हो गया है। अब इसमें मेरा दूध जो है वो पूरा गाढ़ा हो गया था तो हम इसमें डाल दिए हैं और इसे अच्छे से मिलाएँगे। तो ये देखिए, दूध को आप बाद में भी डाल सकते हैं, पहले पानी डाल डाल सकते हैं, लेकिन हम पहले दूध डाले हैं, बाद में पानी डालेंगे। तो इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए, दूध एकदम झटपट से सूख गया डालते बराबर। तो हम इसमें एक गिलास पानी लिए थे तो उसमें पूरा नहीं डाले थे, एक गिलास में थोड़ा सा कम पानी छोड़ दिए थे। तो देखिए, इसे हम अच्छे से मिला रहे हैं। तो ये देखिए, बिल्कुल फूल गया है। पानी डालते बराबर पाँच मिनट चलाए तो इस तरह से पूरा फूल गया है। तो इसमें बारी आई है चीनी डालने की। तो हम उसी मेजरमेंट मतलब वही कटोरी से हम एक कटोरी एक कटोरी और आधा कटोरी, डेढ़ कटोरी चीनी हम डाले हैं। तो इसे हम अच्छे से मिलाएँगे। तो ये क्या है, चीनी बिल्कुल मेल्ट हो जाएगा, बिल्कुल पिघल जाएगा और इसका टेक्सचर देखिए बिल्कुल कैसा हो गया, हो जाएगा। और इसका कलर भी बिल्कुल चेंज हो गया है। देखिए बिल्कुल और पतला हो गया है और इसका कलर भी बिल्कुल चेंज हो गया है, चमक आ गया है हलवे में। तो अब मेहनत वाला काम आया है कि अब इसे हम चलाते रहना है। फ्लेम को बिल्कुल मीडियम लो पर रखेंगे और इसे तब तक चलाना है जब तक इसका घी पूरा छोड़ ना दे, तब तक इसे चलाते रहना है। और ये देखिए, क्योंकि हलवा बनाने में तो मूंग दाल का हलवा बनाने में ये टाइम बहुत लगता है, तो पेशेंस के साथ चलाना है। जब हम बनाना इसे शुरू किए थे तो मौसम बिल्कुल ठंडा था, मुझे ठंडा लग रहा था, लेकिन ये हलवा बनाते बनाते मुझे बिल्कुल गर्मी लगने लगा और मुझे पसीने आने लगे। और देखिए, ये हलवे से भी बिल्कुल ते घी बाहर आने लगा है और ये बिल्कुल गाढ़ा हो गया है हलवा, तो बिल्कुल बन गया है ये। तो इसमें घी तो हम कम डाले थे, बिल्कुल छोटी कटोरी से एक कटोरी घी डाले थे, घी ज़्यादा नहीं डाले थे। तो ऊपर से थोड़ा सा और घी डालेंगे बाद में। तो एक तरफ हम कलछुल में इसके लिए काजू फ्राई कर रहे हैं, इसके ऊपर काजू डालेंगे क्योंकि हलवे में काजू का फ्लेवर काफ़ी अच्छा लगता है काजू डालने से। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और इसमें दो तीन इलायची डाल डालेंगे बुक करके। तो हम दो तीन इलायची बुक करके इस तरह से डाल दिए हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है हलवा। तो इसमें तो घी नहीं समझ में आ रहा था मुझे, क्योंकि इसमें भी घी बहुत कम डाली थी मैं, तो ऊपर से थोड़ा सा एक चम्मच घी डाल दी ताकि इसमें घी का फ्लेवर लगे कि हलवा मूंग दाल का हलवा है, उस तरह से मैं थोड़ा सा ऊपर से घी डाल दी हूँ और इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। तो तैयार है हमारा शादियों और पार्टियों में खाने वाला मूंग दाल का हलवा।
तो देखिए, इसमें बनाने में तो इसको काफ़ी मेहनत लगता है, काफ़ी समय लगता है, मेहनत नहीं लगता है, काफ़ी समय लगता है। तो ऊपर से हम पिस्ता का गार्निश कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा हलवा बन के तैयार है। मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.